नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं हमारा खास show good morning India. Good morning India में खबरों का रुख करेंगे, लेकिन उससे पहले News World India के सभी दर्शकों को गणेश चतुर्थी की हार्दिक शुभकामनाएं। जी हां, देश भर में आज से गणेश उत्सव की शुरुआत हो गई है और ऐसे में भाद्रपद में शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को भगवान गणपति का जन्मोत्सव मनाया जाता है। महाराष्ट्र समेत पूरे देश में गणपति मौर्य की पूजा धूमधाम से मनाई जाती है, लेकिन इस बार मुंबई में पंडालों में दर्शन की अनुमति नहीं है। यहां धारा 144 लागू कर दी गई है। साथ ही जुलूस है कि कोविड महामारी के चलते गणेश उत्सव के दौरान लोगों को पंडाल में जाने की अनुमति नहीं होगी। साथ ही राज्य गृह विभाग की ओर से कहा गया है कि पंडाल से केवल ऑनलाइन दर्शन ही की अनुमति ही दी जाएगी। इससे पहले गृह विभाग ने एक परिपत्र में कहा था कि उत्सव के दौरान सामाजिक दूरी का कड़ाई से पालन किया जाना चाहिए। वहीं नए परिपत्र में कहा गया है कि लोगों को गणेश पंडालों में जाने की अनुमति नहीं होगी। वहीं बीएमसी ने आज से शुरू हो रहे इस गणेश उत्सव के लिए दिशा निर्देश भी जारी कर दिए हैं, जिसके तहत सार्वजनिक पंडालों में दर्शन के लिए श्रद्धालुओं के प्रवेश पर प्रतिबंध लगा दिया है। इसके अलावा समारोह के दौरान जुलूस में भाग लेने वालों की संख्या को भी सीमित कर दिया गया है। बता दें, सार्वजनिक पंडालों में मूर्ति लाने और विसर्जन के लिए ले जाते समय 10 से ज्यादा लोग मौजूद नहीं होंगे। वहीं घर में मूर्ति लाने के लिए ले और ले जाने के समय अधिकतम 5 लोग ही मौजूद रहेंगे। सभी श्रद्धालुओं को अनिवार्य रूप से मास्क पहनना होगा और शारीरिक दूरी का पालन भी करना होगा। साथ ही उत्सव के दौरान जुलूस में भाग लेने वालों को अनिवार्य रूप से कोविड 19 रोधी टीके की दोनों खुराक लेनी होगी। साथ ही दूसरी खुराक के लिए 15 दिन से ज्यादा का समय भी होना चाहिए। वहीं कोरोना वायरस संक्रमण के नए मामलों में वृद्धि और महामारी की तीसरी लहर के खतरे को देखते हुए बीएमसी ने सार्वजनिक गणपति पंडालों में दर्शन के लिए श्रद्धालु के प्रवेश पर प्रतिबंध लगा दिया है और नागरिकों से त्योहार सादगी से मनाने की अपील भी की है। वहीं बीएमसी ने कहा है कि कोविड 19 महामारी की तीसरी लहर के संभावित खतरे को देखते हुए श्रद्धालुओं को सार्वजनिक पंडालों में दर्शन करने से मना किया गया है। वहीं बीएमसी ने घर में स्थापित किए जाने वाले गणपति की मूर्तियों की ऊंचाई 2 फीट जबकि सार्वजनिक मंडलों में के लिए 4 फुट तक सीमित कर दी गई है। वहीं बीएमसी के दिशा निर्देशों का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ आईपीसी, महामारी रोग अधिनियम और आपदा प्रबंधन अधिनियम के प्रावधानों के तहत सख्त कार्रवाई की जाएगी। यानी कि देखिए, प्रतिबंध बीएमसी की तरफ से जरूर लगाया गया है, लेकिन आप अपने घर पर गणपति ला सकते हैं, पूजा अर्चना कर सकते हैं और अच्छे से जो है गणेश चतुर्थी को मना सकते हैं।
कासगंज के अमापुर कस्बे में श्री गणेश चतुर्थी महोत्सव धूमधाम से मनाया जाएगा। बता दें, कोविड का असर कम होने पर बाजारों में रौनक लौट आई है और पिछले साल गणेश चतुर्थी का त्योहार कोविड की भेंट चढ़ गया था। इस बार कोरोना कम होने और शासन प्रशासन से मिली ढील की चलते लोगों ने आयोजन की तैयारी कर ली है। लोग पहले से ही भगवान गणेश की प्रतिमाएं खरीद कर घर ले जा रहे हैं। वहीं गुरुवार को सुबह बाजारों में गणेश प्रतिमाओं की खरीदारी के लिए लोगों की भीड़ नजर आ रही है। घर घर गणपति बप्पा को लोग धूमधाम से विराजमान करेंगे और इसके लिए बाजार पूरी तरह से सजकर तैयार हो गया है। बता दें, बाजार में चीन निर्मित प्लास्टर ऑफ पेरिस की गणेश प्रतिमाएं नहीं दिख रही हैं। गणेश जी की प्रतिमा बेचने वाले जो अजय अग्रवाल हैं, उन्होंने बताया है कि पिछले साल कोरोना काल की वजह से जो है पर्व फीका रहा था। इस बार फिरोजाबाद और आगरा से माल खरीद कर लाया गया है और साथ ही कारोबार ज्यादा होने की उम्मीद भी है। ऐसे में गणेश जी की मूर्तियां इस साल कम ही दाम पर बेच रहे हैं। इस बार बता दें, छोटी गणेश की प्रतिमा 50 से 200 रुपए तक ही बिक रही है। यानी कि गणेश उत्सव की धूम जो है वो देश के हर कोने-कोने पर देखी जा सकती है। देश भर में गणेश चतुर्थी की तैयारियां जो हैं वो भी जोरों शोरों से चल रही हैं। ऐसे में गणेश चतुर्थी के लिए गणेश जी की सुंदर सुंदर प्रतिमाएं बनाई जा रही हैं। गाजियाबाद के साहिबाबाद इलाके में स्थित एक ऐसी जगह पर लगभग 50 सालों से गणेश मूर्तियां बनाई जाती हैं और इन लोगों के अंदर एक अलग ही उत्साह देखने को मिलता है मूर्ति बनाने के लिए और मूर्तियां बनाकर उन्हें तैयार करके बेचने के लिए। लेकिन इस बार जो है मार्केट में ग्राहक थोड़े कम है और इस वजह से मूर्ति बनाने वाले बेहद ही परेशान हैं। वहीं अहमदाबाद की बात कर ली जाए तो अहमदाबाद के गुलबाई टेकरा पूरे गुजरात में जाना जाता है। यहाँ पर हर प्रकार की और हर भगवान की मूर्तियां बनाई जाती हैं और बेची भी जाती हैं। सबसे ज्यादा भगवान गणपति की मूर्तियां बड़ी से बड़ी और छोटी से छोटी इस मार्केट में मिल सकती हैं। लोग कहीं ना कहीं से मूर्ति खरीदने के लिए वहां पर पहुंचते हैं, लेकिन दो सालों से कोरोना महामारी की वजह से सभी के हाल बेहाल हो गए हैं। ऐसे में देखिए, गाजियाबाद हो, गुजरात हो या यूपी का कोई भी जिला हो, सब जगह जो है गणेश उत्सव की धूम जो है वो देखी जा सकती है। गाजियाबाद में देख सकते हैं आप तस्वीरों में किस तरह से मूर्तियां जो है तैयार की जा रही हैं, मूर्तियों में रंग भरे जा रहे हैं। वहीं गुजरात की बात कर लें तो गुजरात में भी छोटी से लेकर बड़ी मूर्तियां जो हैं वो बनाई जा रही हैं गणेश चतुर्थी को लेकर। और आज जो है देश भर में जगह जगह पर लोग अपने घरों में गणेश जी को लेकर आएंगे, उन्हें विराजमान करेंगे, पूजा अर्चना करेंगे। और ऐसे में तमाम राज्यों ने अपने अपने हिसाब से अपने अपने राज्यों में गाइडलाइंस जो हैं वो जारी कर दी हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस साल 22 सितंबर को अमेरिका के दौरे पर जा सकते हैं। जी हां, वहां पर उनकी राष्ट्रपति जो बाइडेन संग द्विपक्षीय वार्ता भी संभव दिखाई दे रही है। वो 23 सितंबर को कई मुद्दों पर बाइडेन से बातचीत कर सकते हैं और इसके अलावा 25 सितंबर को मोदी संयुक्त राष्ट्र महासभा में भी जाने की तैयारी कर रहे हैं। पीएम मोदी का ये दौरा इसलिए इतना मायने रखता है क्योंकि जो बाइडेन के राष्ट्रपति बनने के बाद ये दोनों बड़े नेता आमने सामने पहली बार मुलाकात करने वाले हैं और ऐसे में कई मुद्दों पर चर्चा संभव है और कई बड़े समझौते भी होते दिख सकते हैं। वहीं इसके अलावा मोदी का वार्षिक उच्च स्तरीय संयुक्त राष्ट्र भी महासभा सत्र का हिस्सा बनना भी काफी मायने रखता है। अभी के लिए भारत संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य है और पिछले ही महीने अध्यक्षता भी समाप्त हो चुकी है। इस सब के अलावा बता दें 24 सितंबर को क्यूयूएडी देशों का भी महत्वपूर्ण सम्मेलन हो सकता है, जिसका हिस्सा प्रधानमंत्री मोदी बनने जा रहे हैं। पीएम मोदी और बाइडेन के अलावा ऑस्ट्रेलियाई प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन और जापानी पीएम योशिहिदे सुगा के इस सम्मेलन का हिस्सा बनने वाले हैं। जानकारी के लिए बता दें कि पीएम मोदी के इस अमेरिका दौरे की एक आधिकारिक पुष्टि भी की गई है, उसमें उन्होंने उनके हर कार्यक्रम और विस्तृत जानकारी मौजूद है। तो यानी कि अमेरिका जो है प्रधानमंत्री 22 सितंबर को जा सकते हैं और ऐसे में बाइडेन से वो द्विपक्षीय बातचीत जो है वो भी कर सकते हैं। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी के दो दिवसीय जम्मू दौरे का आज दूसरा दिन है। जी हां, वो आज सुबह 11 बजे से दोपहर साढ़े बारह बजे तक जेके रिसोर्ट में पार्टी कार्यकर्ताओं को संबोधित करेंगे। इसके बाद राहुल गांधी जम्मू कश्मीर के प्रदेश कांग्रेस कमेटी के वरिष्ठ नेताओं के साथ बैठक करेंगे और फिर दोपहर साढ़े तीन बजे दिल्ली के लिए रवाना हो जाएंगे। एक दिन पहले गुरुवार को बता दें राहुल ने कटरा में माता वैष्णो देवी के दर्शन किए थे और राहुल गांधी ने पिछले महीने कश्मीर का दो दिवसीय दौरा भी किया था। ऐसे में राहुल गांधी ने 9-10 अगस्त का को कश्मीर का दौरा किया था और माता खीर भवानी मंदिर और हजरत बल दरगाह भी वो पहुंचे थे। ऐसे में पार्टी नेताओं और कार्यकर्ताओं के साथ बातचीत उन्होंने की थी। वहीं श्रीनगर में पार्टी कार्यालय के नए भवन के उद्घाटन समारोह के दौरान राहुल गांधी ने कहा था कि वो निकट भविष्य में जम्मू और लद्दाख का दौरा भी करेंगे और इसीलिए देखिए कल वो जम्मू पहुंचे, जहां पर उन्होंने माता वैष्णो देवी के दर्शन भी किए और आज वो पार्टी कार्यकर्ताओं से रूबरू भी होंगे।
Uttarakhand के राज्यपाल पद से बेबी रानी मौर्य ने 8 सितंबर को इस्तीफा दे दिया था। जी हां, गुरुवार को उनकी जगह lieutenant general retired Gurmeet Singh को नया राज्यपाल नियुक्त किया गया है और उनके अलावा तमिलनाडु के राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित को पंजाब का गवर्नर बनाया गया है, जबकि आर एन रवि तमिलनाडु के नए राज्यपाल होंगे। वहीं राष्ट्रपति भवन से जारी एक आदेश में इन राज्यपालों के नाम की घोषणा की गई है। इसी तरह असम के राज्यपाल जगदीश मुखी को नागालैंड के राज्यपाल का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। वहीं retired lieutenant general Gurmeet Singh deputy chief of army staff भी रह चुके हैं और उन्होंने दो विश्वविद्यालयों से एमफिल की डिग्री भी ली है। कई पदकों से सम्मानित अधिकारी लेफ्टिनेंट जनरल सिंह लगभग चार दशकों की सेवा के बाद फरवरी 2016 में सेना से रिटायर हुए थे। लेफ्टिनेंट जनरल सिंह ने सेना में अपनी सेवा के दौरान सेना के उप प्रमुख सहायक जनरल और कश्मीर में नियंत्रण रेखा की निगरानी करने वाली पंद्रहवीं कोर के कोर कमांडर के पद पर काम किया है। वो सैन्य संचालकों के अतिरिक्त महानिदेशक के रूप में चीन से जुड़े परिचालन और सैन्य रणनीतिक मुद्दों को भी संभाल रहे थे। लेफ्टिनेंट जनरल सिंह सेना में रहने के दौरान एक दशक के अधिक समय तक कई विशेषज्ञ समूहों, संयुक्त कार्य समूहों और वार्षिक संवादों और चीन अध्ययन समूह की बैठकों का हिस्सा भी रह चुके हैं। शिक्षा की गुणवत्ता के लिए Uttarakhand को नीति आयोग ने देश में चौथा स्थान दिया है। जी हां, ये राज्य के लिए गर्व की बात है और सरकार ने इस रैंक को हासिल करने के लिए शिक्षकों को जिम्मेदारी भी दी है और ऐसे में उनकी जिम्मेदारी को अहम भी माना है। सरकार का प्रयास है कि आने वाले साल में शिक्षा की गुणवत्ता को लेकर Uttarakhand देश में प्रथम स्थान प्राप्त करे। इसके लिए शिक्षा की गुणवत्ता को और सुधारने के प्रयास करने की दिशा में सरकार ने कदम जो है वो बढ़ाने शुरू कर दिए हैं। वहीं शिक्षकों को सम्मानित कर उन्हें भी हौसला अफजाई करने का काम जो है वो किया जा रहा है। दरअसल ऋषिकेश में शिक्षकों को सम्मानित करने के लिए भारत मंदिर इंटर कॉलेज में परशुराम हॉल पर एक कार्यक्रम जो है वो आयोजित किया गया था, जिसमें मुख्य अतिथि के रूप में शिक्षा मंत्री अरविंद पांडे ने शिरकत की थी। भरे हॉल में मंच पर शिक्षा मंत्री ने अपनी बातें रखी। उन्होंने कहा कि राम राज्य से आज तक शिक्षकों ने अपनी अहम भूमिका निभाई है। यदि शिक्षक दिशा विहीन हो जाएंगी तो समाज भी सदमार्ग के रास्ते से भटक जाएगा। ऐसा होने से इसका असर पूरे देश पर पड़ेगा। साथ ही समाज को बेहतर शिक्षा के साथ साथ मार्ग पर चलाने की जिम्मेदारी शिक्षकों की ही है। इसीलिए सरकार भी शिक्षकों को हर सुविधा उपलब्ध कराने की कोशिश में लगी हुई है। देश का भविष्य कहे जाने वाले बच्चों के भविष्य की चिंता को लेकर शिक्षक नरम भी दिखाई देते हैं। लोकतंत्र के इस राज्य में हर किसी को अपनी बात कहने का अधिकार है। शिक्षक हर छात्र को एक समान पढ़ाई पढ़ाता है, फिर भी कुछ छात्र कम नंबरों से तो कुछ टॉप करके राज्य का नाम रोशन कर देते हैं। ऐसे शिक्षकों को वो प्रणाम करते हैं। उन्होंने Uttarakhand की शिक्षा की गुणवत्ता को देश में प्रथम स्थान लाने के लिए शिक्षकों को प्रोत्साहित किया। साथ ही वर्तमान समय में चौथा नंबर हासिल कराने के लिए शिक्षकों को बधाई देते हुए शुभकामनाएं भी दी।
एक तो पूनम का चाँद हो गया जो पूर्ण हो गया, और एक पड़वा का चाँद होता है जो छोटा होता है, उसको आगे चल के खिलना होता है। तो आपके विधायक आने वाले समय के ना, अभी ये पूनम के चाँद नहीं है, ये पड़वा का चाँद है। इनको ऊपर ऊपर धीमे धीमे बढ़ना है और एक दिन आगे चलकर ये छोटा सा वृक्ष आगे चलकर इतना बड़ा वृक्ष बनेगा ताकि आप लोगों को छाया भी देगा और आपको फल भी देगा, आपको ऑक्सीजन भी देगा। इसलिए मैं आपसे निवेदन करने आया हूँ शिक्षक भाई बहनों कि जहाँ शिक्षा की गुणवत्ता के लिए आप काम कर रहे हो, वहीं से समाज के निर्माण में भी आपका योगदान हमेशा रहना चाहिए। और प्रेमचंद अग्रवाल जैसा व्यक्ति दोस्तों कभी समाज में गुमनाम नहीं होना चाहिए। ये आप समाज की, आप लोगों की नैतिक जिम्मेदारी है।
कोरोना वायरस से बचाव के लिए एक खुराक वाले टीके का इंतजार जल्द ही खत्म होने वाला है। जी हां, अगले महीने से देश में ये टीका उपलब्ध हो जाएगा। जानकारी मिली है कि अगले सप्ताह टीके का पहला बैच कसौली स्थित केंद्रीय प्रयोगशाला में जांच के लिए पहुंचेगा और इस बैच को कसौली और पुणे स्थित दो अलग-अलग प्रयोगशाला में परखा जाएगा और इस प्रक्रिया में करीब दो सप्ताह का वक्त लग सकता है, जिसके बाद ये वैक्सीन टीकाकरण के लिए उपलब्ध हो सकती है। Johnson and Johnson pharma company ने एकल खुराक वाले इस टीके को तैयार किया है। बता दें, हाल ही में भारत सरकार से कंपनी को आपात इस्तेमाल की अनुमति मिल चुकी है। फिलहाल कंपनी को वैक्सीन आयात करने की अनुमति दी गई है, लेकिन हैदराबाद स्थित फार्मा कंपनी बायोलॉजिकल ई के साथ हुए करार के तहत आने वाले दिनों में इसका घरेलू उत्पादन भी शुरू हो जाएगा। Drug controller general of India के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया है कि जॉनसन एंड जॉनसन को घरेलू उत्पादन के लिए दोबारा से अनुमति लेनी होगी। इस वैक्सीन की एक खुराक ही काफी है और इसका पहला बैच अगले एक सप्ताह के अंदर कभी भी भारत आ सकता है। और बताया है कि हाल ही में वैक्सीन जांच के लिए पुणे स्थित लैब को भी मान्यता दी गई है और ऐसे में देश में तीन लैब में ये सुविधा है, तो आने वाले दिनों में एक खुराक वाली वैक्सीन जो है वो जल्द ही देश को मिल सकती है।
दिल्ली में शुक्रवार की शुरुआत तेज बारिश के साथ हुई। जी हां, सुबह चार बजे से पहले ही बारिश शुरू हो गई थी। मौसम विभाग ने कहा है कि अगले दो घंटों के दौरान यानी कि 10 से 12 बजे तक के बीच में भी दिल्ली और एनसीआर और ग्रेटर नोएडा, नोएडा, फरीदाबाद, पलवल और इन आसपास के इलाकों में जो है बारिश पड़ने का अनुमान है। वहीं यूपी के अलग अलग जगहों पर भी और आसपास के क्षेत्रों में भी हल्की से मध्यम तीव्रता के साथ गरज के साथ बारिश होगी। ऐसे में मौसम विभाग की तरफ से ये जानकारी दो बजकर पचपन मिनट पर दी गई थी। पिछले दिनों हुई बारिश के बाद बता दें दिल्ली में जगह जगह पर पानी जमा हो गया था। इसके चलते लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ा था। लेकिन दिल्ली में बारिश के बाद ट्रैफिक जाम की भी समस्या किसी से छिपी नहीं है। लेकिन भले ही ये तमाम समस्या दिल्ली में आई हो, लेकिन लोगों को इस उमस भरी गर्मी से राहत जरूर मिली है। ऐसे में देश में अभी भी कई दिनों तक बारिश का ये मौसम जो है वो जारी रहेगा और कई अलग अलग इलाकों में बारिश जो है वो पड़ती हुई नजर आएगी और लोगों को जो है इस उमस भरी गर्मी से राहत जो है अगले और तीन से चार दिन तक मिलेगी। इंग्लैंड के खिलाफ पांचवें टेस्ट मैच से पहले भारतीय क्रिकेट टीम में कोरोना वायरस के मामले बढ़ते जा रहे हैं और ऐसे में टेस्ट सीरीज के अंतिम मैच के आयोजन पर संकट के बादल मंडरा रहे थे। लेकिन अच्छी खबर ये रही कि मैनचेस्टर टेस्ट से एक दिन पहले सभी भारतीय खिलाड़ियों की आरटीपीसीआर टेस्ट रिपोर्ट नेगेटिव आई है। जी हां, इसके बाद दोनों क्रिकेट बोर्ड ने मैच को तय समय पर शुरू करने का की रजामंदी जता दी है। वहीं टीम इंडिया के हेड कोच रवि शास्त्री और सपोर्ट स्टाफ के तीन सदस्य इंग्लैंड के खिलाफ चौथे टेस्ट के दौरान कोरोना वायरस से संक्रमित हो गए थे। इस बीच टीम में कोरोना का एक और मामला सामने आ गया था, लेकिन शुक्रवार से आज से यानी कि मैनचेस्टर में शुरू होने वाले इस टेस्ट मैच से पहले असिस्टेंट फिजियो योगेश परमार भी कोरोना संक्रमित हो गए। ऐसे में टीम में कोरोना के कई केस सामने आने से मैच को लेकर अनिश्चितता छाई हुई थी, लेकिन अब सब तय समय के अनुसार ही जो होगा और मैच भी खेला जाएगा। फिलहाल सभी खिलाड़ी इस समय अपने अपने होटल के कमरों में आइसोलेशन में हैं और सुबह आरटीपीसीआर टेस्ट जो है वो उनका किया गया था कल, यानी कि सभी भारतीय खिलाड़ियों की आरटीपीसीआर टेस्ट रिपोर्ट जो है वो नेगेटिव आ गई है। और इससे पहले कहा जा रहा था कि टीम इंडिया में बढ़ते कोरोना मामलों को देखते हुए फिलहाल बीसीसीआई और इंग्लैंड और वेल्स क्रिकेट बोर्ड आगे का रास्ता तलाशने के लिए संपर्क में भी है, लेकिन सब कुछ आज खिलाड़ियों पर किए गए टेस्ट के नतीजों पर ही निर्भर करेगा। हालाँकि रिपोर्ट नेगेटिव आ गई है तो अब मैच शुक्रवार को ही यानी कि आज ही खेला जाएगा।
अपने दो दिवसीय दौरे पर नैनीताल पहुंचे मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कल मंच से जनता को संबोधित किया और फिर बीजेपी कार्यकर्ताओं को 2022 में होने वाले चुनाव के लिए जीत के मंत्र भी दिए। इस दौरान उन्होंने कहा कि हर बीजेपी कार्यकर्ता भारत सरकार और प्रदेश की जन जन योजनाओं को आम जनमानस तक पहुंचाने का पूरा प्रयास करे। इसके बाद मुख्यमंत्री ने देर शाम अधिकारियों की बैठक ली और बैठक में उन्होंने अधिकारियों को तत्परता से जनता के काम करने के निर्देश दिए। साथ ही उन्होंने अधिकारियों को हर जो है रोज कार्यालय में 10 बजे से 12 बजे तक जनता से मिलकर उनकी समस्याओं को सुनने के निर्देश भी दिए। और बता दें कि मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने मां ननैया देवी मंदिर में पूजा अर्चना कर मां से आशीर्वाद लिया और प्रदेश की खुशहाली के लिए मां नैना देवी से प्रार्थना भी की। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने राजधानी देहरादून में पुलिस मुख्यालय में पुलिस अधिकारियों के साथ बैठक की और इस बैठक में राज्य की कानून व्यवस्था को बनाए रखने, साइबर क्राइम पर रोक लगाने और पुलिस विभाग की भर्ती प्रक्रिया शुरू करने जैसे कई अहम मुद्दों पर चर्चा की। इसके साथ ही मुख्यमंत्री ने पुलिस के कामकाज की समीक्षा भी की और इस बैठक के बाद मुख्यमंत्री ने बताया कि सितंबर में ही पुलिस विभाग के रिक्त पदों पर भर्ती की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। Uttarakhand कांग्रेस की परिवर्तन यात्रा के दूसरे चरण की शुरुआत हरिद्वार से 18 सितंबर को होने वाली है। जी हां, बता दें कि उधम सिंह नगर पर नैनीताल और में परिवर्तन यात्रा का पहला चरण समाप्त होने के साथ ही कांग्रेस ने हरिद्वार में अब दूसरे चरण का कार्यक्रम जारी कर दिया है। नेता प्रतिपक्ष प्रीतम सिंह ने बताया कि कार्यक्रम की रूपरेखा तैयार कर ली गई है और प्रदेश अध्यक्ष की अनुमति के बाद यात्रा का हरिद्वार रूट जारी कर दिया जाएगा। बता दें कि अठारह सितंबर से तीन दिन तक हरिद्वार की सभी 11 विधानसभा क्षेत्रों में ये परिवर्तन यात्रा निकाली जाएगी। उन्होंने बताया कि इस यात्रा के माध्यम से जनता के समान प्रदेश सरकार और केंद्र सरकार की जन विरोधी नीतियों को रखा जाएगा। साथ ही जनता को ये भी याद दिलाया जाएगा कि कांग्रेस सरकार के वक्त गरीबों, किसानों और मजदूरों के लिए क्या-क्या जनहित जो योजनाएं चलाई गई थी, जिन्हें बीजेपी ने सत्ता में आते ही बंद कर दिया था, इन तमाम चीजों के बारे में जनता को जानकारी दी जाएगी।
हमारे प्रभारी देवेंद्र यादव जी ने Uttarakhand राज्य के अंदर तीन सितंबर से परिवर्तन यात्रा का आयोजन किया, जो खटीमा से चल कर के कल रुद्रपुर में समाप्त हुई। और मैं कह सकता हूं कि जिस तरीके से परिवर्तन यात्रा में लोगों का हजूम आ रहा है, तो ये स्पष्ट संकेत है कि लोगों ने 2022 में परिवर्तन का मन बना लिया है। और अगली परिवर्तन यात्रा 18 जो है सितंबर से हरिद्वार में प्रारंभ।
मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के पहली बार रुड़की आगमन को लेकर प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट मोड पर है। इसी क्रम में जिलाधिकारी हरिद्वार और वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक हरिद्वार ने रुड़की के नेहरू स्टेडियम का निरीक्षण किया और व्यवस्थाओं का जायजा लिया। इस दौरान नगर विधायक प्रदीप बत्रा भी मौजूद रहे। बता दें कि निरीक्षण के बाद उन्होंने कहा कि 10 सितंबर को माननीय मुख्यमंत्री जी का रुड़की का दौरा है, जिसको लेकर शासन प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट है और हर प्रकार की व्यवस्थाओं का जायजा जो है वो लिया जा रहा है। आपको बता दें कि सीएम पुष्कर सिंह धामी झबरेड़ा विधानसभा और रुड़की विधानसभा में कुछ नए कामों का लोकार्पण करेंगे और रुड़की सिविल हॉस्पिटल में आईसीयू सेंटर और ऑक्सीजन प्लांट का लोकार्पण भी करेंगे। ऐसे में अधिकारियों का कहना है कि इस बात का भी विशेष रूप से ख्याल रखा जाएगा कि जो आम जनमानस कार्यक्रम में भाग ले रहे हैं उनको भी कोई असुविधा ना हो। और इसी के साथ GOOD MORNING INDIA में बस इतना ही। आप देखते रहिए News World India.
विदा।